इस्टुएंट्स हम टॉपिक कवर कर रहे हैं लिमिट पॉइंट ऑफ सेट जिसमें आज हम एक कोश्चन सॉल करेंगे कोश्चन क्या है उसे पढ़ते हैं और समझते हैं देखे शो देट एबरी पॉइंट ऑफ सब्सक्राइब कर यही मनुद्ओ ऑफ याय कोश्चन क्या है िसको समझ लेते हम दो देखे शौ 2001 सकरना है every point of set of real number r यहनि r के सभी point is limit point होते हैं किसके r के यहनि उसी set के इसका मतलब यह हुआ कि every point of r is limit point of r यहनि r के सभी point limit point होते हैं जिसके R के, R means real number का set, देखिए, solution करते हैं इसका, let P is any arbitrary real number, हमने let किया एक arbitrary number जो की real है, जिसको हम लिख सकते हैं, symbolically P belongs to R, अब हम एक बात यहां यह समझ लें, और आप लोग जानते ही होंगे, पिसली वीडियो में clear कर दिया है, कि limit point प्रूफ करने के लिए, कि P limit point है या नहीं, तो हमें एक open interval consider करना होता है, जिसमें वो P point विलोंग करें, ऐसा open interval, तो देखिए, तो open interval, P minus epsilon, comma P plus epsilon is never root of P, हम जानते हैं, कि every open interval, sorry open interval is never root of its point, अपनी सभी point का open interval never root होता है, इसलिए P का never root भी यह होगा, ठीक है, अब हमें क्या प्रूफ करना है, कि इस never hood में, इस real number का जो set R है, इसके infinite many elements belong करते हैं या नहीं, यह देखना है हमें, अगर करते हैं, तो P limit point होगा, अगर belong नहीं करते हैं, तो नहीं होगा, ठीक है, हमें क्या देखना है, कि P limit point है या नहीं, पी एक real number है, और इसका open interval हमने consider किया, P minus epsilon, P plus epsilon, यह जानते हैं, यह जानते हैं, वेर, epsilon is real number such that epsilon greater than zero, यह जानते हैं, इसका open number है, यह जिएलों से greater होता है, यहनि कि positive होता है, therefore, P minus epsilon and P plus epsilon, दोनों कैसे number होंगे, two real number, distinct real number, इवी लिखने जरूरी है, two distinct, दोनों अलग-लग real number होंगे, क्योंकि epsilon क्या है, रियल number है, P क्या है, real number, real में real minus करें, real होता है, real में real plus करें, real होता है, अब हमें यह देखना है, कि P minus epsilon और P plus epsilon, इनके वीच में, क्या, रियल number का जो set है, उसके infinite many elements belong करते हैं, या नहीं करते हैं, ठीक है, देखते हैं, देखिए, हम जानते हैं, यह फ्यारम होती है, क्या, कि since between any two distinct real number always lies infinitely many real number, यहनि, दो अलगलग real number के वीच में, infinite many real number lie करते हैं, यह इस्तित होते हैं, हम जानते हैं, यह थ्यारम हम पीछे बता चुके हैं, कि यह आपको direct याद रखना है, कि दो real number के वीच में, बहुत सारे real number, क्या होते हैं, लाई होते हैं, और उन real number में, रेस्नल नंबर होते हैं, और रेस्नल नंबर होते हैं, ठीक है, तो जहां रेस्नल की ज़रुद पड़े हैं, तो वह रेस्नल भी हम लिख सकते हैं, तो हमें क्या लिखना होगा, real number ही लिखना होगा, infinitely many real number, therefore, हम क्या लिखेंगे, p minus six island, p plus six island, जो की never road है, पी का, देखिए, contains many real number, इससे क्या conclude होगया, कि जो हमने open interval consider किया, उसमें, many real number क्या कर रहे हैं, contain कर रहे हैं, therefore, p is limit point of r, यहनि कि इससे क्या proof होगया, कि p limit point है, इसका real number के set का, ठीक है, तो यह process हुआ, कि इसका, कि हमें कोई point check करना हो, कि यह point, इस set का limit point है या नहीं, तो हमें क्या करना होता है, एक never hood consider करना है, जिसमें वो point belong करें, फिर हम यह देखेंगे कि इस never hood में, set के infinite many point belong कर रहे हैं या नहीं, चुकि यहां belong कर रहे हैं, तब हमने लिख दिया कि यह p point क्या है, limit point है, हमें proof करना है कि every limit point, sorry, every point of real number is limit point of real number, यहां यह line, इस question में हमने पहले भी लिखा, यह statement है, कि p is an arbitrary real number, चुकि यहां पर p क्या है, एक arbitrary number है, जो कि real है, और हमने यह proof कर दिया कि p एक limit point है, real number के set का, we conclude that, so every point of R is limit point of R, तो यहां यह proof हो जाता है, कि every point of R, यानि R के सभी point क्या होते हैं, limit point होते हैं, उस set R के, ठीक है, तो इस type के देखिए, और भी question है, जैसे कि हम rational number के set के लिए check करें, कि इसके limit point होते हैं यह नहीं होते हैं, हमने natural number के लिए proof कराया है, integer के लिए आप proof कर सकते हैं, कि यह है यह नहीं, check कर सकते हैं, तो question अगर नहीं होगा, तो हमें नहीं में proof करना है, और होगा कि इससारे point limit point होती है तब हमें उसी type से प्रोव करना है इसमें set आप लोगों बताया है मैने natural number का set, integer set, rational number का set, real number का set इनके वारे में हम discuss कर लेते हैं कि कौन से set के element limit point है और कि इस set की नहीं है हमें natural number के वारे में हमने झाल झाल झाल